नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, इससे पहले वाली क्लास के अंदर हमने ट्वेंटी क्वेश्चन सोल्व कर चुके थे। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के बारे में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, वो हमें क्या कह रहा है? वो हमें ये कह रहा है कि धावन सोडा का सही सूत्र क्या है, धावन सोडा का सही फॉर्मूला क्या है। तो दोस्तों, अगर पहले आपने अगर ट्वेंटी क्वेश्चन अगर नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे रखा है, वहाँ जाइए, पहले ट्वेंटी क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा, क्योंकि ये ट्वेंटी क्वेश्चन नहीं है, ये मान के चलिए इन बीस क्वेश्चन से बहुत सारे सवाल आपके तैयार हो रहे हैं। एग्जाम में आपको हूबहू ऐसे कैसे कर क्वेश्चन मिलेंगे और ऐसे कैसे आप आंसर करके आओगे। तो हम बात करते हैं धावन सोडे का सही सूत्र क्या है। देखो यहाँ पर पहला ऑप्शन ये है N A two C O three, जिसे हम कहते हैं सोडा एस। क्या कहते हैं दोस्तों? इसे हम कहते हैं सोडा एस। ध्यान से समझिएगा, सोडा एस कहते हैं, सोडा एस। और ध्यान से समझिएगा, जो सोडा एस हमारे पास में होता है, इस सोडा एस को ही याद रखिएगा, इसका सूत्र होता है N A two C O three, जिसमें कोई क्रिस्टलन जल नहीं होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है, इसको साल्वे विधि से बनाया जाता है। कौन सी विधि से? साल्वे विधि से या साल्वे प्रोसेस इसको बनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, याद रखना, साल्वे विधि से सोडा एस को बनाया जाता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर जो धावन सोडा होता है ना, उस धावन सोडे के अंदर टेन एच टू ओ क्रिस्टलन जल होते हैं, तो इसका राइट आंसर होता है वो क्या होता है, सी होता है। और जब धावन सोडे को जब गर्म कर दिया जाता है, किसको, धावन सोडा को जब हम गर्म कर देते हैं, तो दोस्तों ये फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O. जैसे ही हम इसको गर्म कर देते हैं तो दस जल के अणु बाहर निकल जाते हैं और हमारे पास में बन जाता है N A two C O three, जिसे हम कहते हैं सोडा एस और जिसे साल्वे विधि से बनाया जाता है। चलो अब आप बताइए question number twenty two, question number twenty two का राइट आंसर क्या होगा? पहले आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। आपसे ये पूछा गया है कि कौन सा एक परमाणु गैस है, मोनो एटॉमिक गैस कौन सी है, हाइड्रोजन है या नाइट्रोजन है या क्लोरीन है या हीलियम है, आपसे ये पूछा गया है। अब ध्यान से समझिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। हाइड्रोजन होता है वो एच टू के रूप में पाया जाता है, इसका मतलब ये एक डाई एटॉमिक गैस है। ऐसे ही ऐसे ही हमारे पास में N two nitrogen N two के रूप में पाई जाती है, ये भी डाई एटॉमिक गैस है। क्लोरीन सी एल टू के रूप में पाई जाती है, ये भी डाई एटॉमिक गैस है। यहाँ पर हीलियम है, केवल एच ई, हीलियम ही नहीं, सभी इनर्ट गैसें, सभी जो अक्रिय गैस हैं, अक्रिय गैस है हमारे पास में, वो अक्रिय गैस चाहे वो हीलियम हो, चाहे वो नियोन हो, चाहे वो आर्गन हो, चाहे वो क्रिप्टोन हो, चाहे जीनोन हो, चाहे रेडोन हो, ये सभी मोनो एटॉमिक गैसें होती हैं जो केवल और केवल एक परमाणु रूप के अंदर पाई जाती हैं। चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के बारे में आपसे ये पूछा गया है कि आप मिलान कीजिए कि सुमेलित कीजिए जो सूची फर्स्ट है जिसमें प्रोसेस आपको दे रखा है, जिसमें आपको प्रोसेस दे रखा है और यहाँ उस परिवर्तन का नाम बोला है। वाष्पन किसे कहते हैं? तो दोस्तों वाष्पन कहते हैं जब कोई लिक्विड होता है वो गैस में बदलता है। किसमें? लिक्विड में किसमें बदलता है? गैस में। तो आप ये देखो लिक्विड का गैस में बदलना ए, तो आप पहले ए पर ए चले जाओ। अब देखो यही तो होता है क्वेश्चन सोल्व करने का तरीका। अब आपको पूरा सोल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, आंसर निकल करके आ गया। चलो और देख लो। अब बात करते हैं ऊर्ध्वपातन की, सब्लिमेशन की। ये वेपराइजेशन था। सब्लिमेशन की अगर बात की जाए तो सब्लिमेशन में क्या होता है, कोई सॉलिड होता है वो सीधा गैस में बदल जाता है। अब देखो ठोस का सीधा गैस में बदलना, तो देखो बी, बी में अपने पास में ये देखो मिल गया तीन नंबर। अब देखो वही तो बात मैंने बताई कि अगर आपको एक ही पहले में ही आपको डिफरेंट मिल रहा है तो वही आपका आंसर निकल करके आ गया। हिमकरण यानी क्या होता है, जमना। क्या होता है, जमना। जमने का मतलब ये होता है कोई द्रव है वो किस में बदल रहा है मेरे भाई, वो ठोस में बदल रहा है। किसमें बदल रहा है, ठोस में बदल रहा है। तो ये देखो द्रव से ठोस में बदलना, इसका मतलब सी में हमारे पास में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। और पिघलना, पिघलेगा कौन, कोई ठोस होगा, कोई ठोस होगा वो पिघलेगा, इसका मतलब ठोस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है, पिघलना। क्लियर। तो हमारे पास में ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल का जवाब बताइए आप कि लूनर कास्टिक जो हमारे हमको ये पूछा गया है कि लूनर कास्टिक है, लूनर कास्टिक आपसे ये पूछा गया है कि लूनर कास्टिक होता है, इसका राइट आंसर क्या है, लूनर कास्टिक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, केमिकल फॉर्मूला क्या होता है। तो दोस्तों ए जी बी आर, इसे कहते हैं सिल्वर ब्रोमाइड, और इसका प्रयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफी में किया जाता है, ब्लैक एंड फोटोग्राफी में। क्लियर। यहाँ पर देखिए ए जी एन ओ थ्री का राइट आंसर होगा वो हमारे पास में क्या होगा, बी ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन, जिसे लूनर कास्टिक कहते हैं, और इसका उपयोग दर्पण पर पॉलिश करने में किया जाता है। पहली बात तो वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी बात, एमिट स्याही बनाने में, बोले तो चुनावी स्याही बनाने में ए जी एन ओ थ्री का प्रयोग किया जाता है, जिसे लूनर कास्टिक कहते हैं। क्लियर। चलो अब आपसे बात करते हैं नेक्स्ट कि होरन सिल्वर क्या है, होरन सिल्वर किसका सूत्र है, होरन सिल्वर किसका फॉर्मूला है। चलो बताइए होरन सिल्वर किसका फॉर्मूला है। ये ए जी बी आर है श्याम श्वेत फोटोग्राफी में, ये लूनर कास्टिक है, इसका मतलब ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। इसके अलावा आप, आपको आंसर बताना है होरन सिल्वर का जो राइट आंसर होगा वो क्या होता है, A G C L. A G C L को ही होरन सिल्वर कहते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट बात याद रखना, जो हमारे पास में ए जी आई है, ए जी आई है, याद रखना सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग कृत्रिम बारिश करने में किया जाता है, या कृत्रिम बारिश बोल दूँ मैं, या फिर कृत्रिम बादल बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। ये बात भी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं अपन।
नेक्स्ट बात है, आपसे ये पूछा गया कि कैलोमल, कैलोमल किसे कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मरकरी का ये एक अयस्क होता है कैलोमल, इसलिए देखो H G H G H G H G सभी में होता है। तो याद रखना यहाँ कैलोमल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, राइट आंसर क्या होता है, चलो जल्दी से आप बताइए, फिर मैं इसका जल्दी से आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। तो याद रखना जो मरकरी का जो हमारे पास में क्लोराइड होता है, ये H G two C L two को हम क्या कहते हैं, कैलोमल कहते हैं। याद रखना ये H G C L two है, जबकि यहाँ दोनों टू टू है, क्लियर। इसलिए याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पर, यहाँ पर ये मरकरी है ना, वो प्लस वन ऑक्सीडेशन अवस्था में पाई जा रही है। जब प्लस वन ऑक्सीडेशन अवस्था में ये क्लोरीन के साथ यौगिक बनाती है तो उसे कहते हैं कैलोमल। यहाँ ये प्लस टू में है मरकरी, क्लियर। चलो अब आगे बढ़ते हैं। सिनेबार, मैंने बताया होगा ऑफलाइन क्लास के अंदर भी कि जो सिनेबार होता है वो किसका अयस्क होता है। चलो सिनेबार होता है वो किसका अयस्क होता है, सिनेबार का सूत्र क्या होता है। तो पहली बात तो याद रखना सिनेबार होता है, अगर आपको इतना मालूम है किसका अयस्क है तो भी आप बता सकते हो। सिनेबार होता है मरकरी का अयस्क होता है और मरकरी का प्रतीक होता है एच जी, तो राइट आंसर क्या होगा, H G S. Mercuric sulphide को अपन क्या कहते हैं, मर्क्यूरिक सल्फाइड को हम कहते हैं सिनेबार। और याद रखना पी बी एस को हम कहते हैं गेलना, क्या कहते हैं, गेलना। ये लेड का अयस्क होता है, वेरी इंपॉर्टेंट है, बड़ा काम का है। आगे हम बढ़ते हैं, हमें ये सवाल बात करना है कि सोडा लाइम क्या है, सोडा लाइम क्या होता है। चलो जल्दी से इसका आंसर बताइए कि सोडा लाइम क्या होता है, सोडा लाइम क्या होता है। चलो इस सोडा लाइम का जो राइट आंसर होगा वो हमारे पास में क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। सोडा लाइम का राइट आंसर होगा, याद रखना एन ए ओ एच और C A O. N A O H और सी ए ओ को मिश्रण को हम क्या कहते हैं, सोडा लाइम कहते हैं। एन ए ओ एच को पर्टिकुलर हम क्या कहते हैं, कास्टिक सोडा कहते हैं। क्या कहते हैं, कास्टिक सोडा कहते हैं। जबकि सी ए ओ को हम क्या कहते हैं, क्विक लाइम कहते हैं। क्या कहते हैं, क्विक लाइम, या हम कह सकते हैं बिना बुझा चूना। क्लियर। चलो अब आपसे ये सवाल पूछा गया है कि कौन सा परिवर्तन भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। आपको मालूम है हवा में चांदी के बर्तनों का काला पड़ना, हवा में चांदी के बर्तनों का क्या पड़ना, काला पड़ना, कैसा परिवर्तन है, रासायनिक। क्योंकि ये जो चांदी होती है ये हवा में सल्फाइड के संपर्क में आ जाती है तो ये क्या बना लेती है, ए जी टू एस बना लेती है। और चांदी के सल्फाइड काले रंग के होते हैं, इसलिए चांदी काली पड़ जाती है। इसलिए याद रखना हवा में चांदी का काला पड़ना, लोहे पर जंग के कारण लाल भूरे रंग की परत चढ़ना, पीतल के बर्तन का हरा होना, ये सभी रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हैं, जंग के उदाहरण हैं। मोमबत्ती का जलना, देखो यहाँ पर मोमबत्ती का जलना कैसा परिवर्तन माना गया है, रासायनिक। क्योंकि मोमबत्ती जब जलती है ना बच्चों, तो वहाँ पर ये ध्यान से समझना, ये आपके पास में मोमबत्ती है, जब ये जलती है तो C O plus H two water vapour gas बनाती है और ये पूरा मोम जलकर C O plus H two बना लेता है, तो मोमबत्ती खत्म हो जाती है और C O plus H two से वापस मोमबत्ती नहीं बन सकती है। क्लियर? याद रखना, इसीलिए मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन है। अगर कहीं आपके ऑप्शन में दोनों दे रखा है तो अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा भी और आरपीएससी के द्वारा भी दोनों में आंसर ये माना गया है मोमबत्ती का जलना दोनों परिवर्तन होता है, भौतिक परिवर्तन भी और रासायनिक परिवर्तन भी। क्लियर? और दोनों ही बोर्ड ने इसका, इस क्वेश्चन के आंसर को दोनों परिवर्तन माना है, तो आप भी दोनों ही करके आना। अगर आरपीएससी एग्जाम ले तो भी दोनों करके आना, भौतिक और रासायनिक, और अधीनस्थ मंत्रालय पूछे तो भी आप दोनों करके आना। क्लियर? चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं तेलों के हाइड्रोजनीकरण में। चलो बताइए, तेलों के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त कैटालिस्ट कौन सा होता है, उत्प्रेरक कौन सा होता है? तो याद रखना, जब वेजिटेबल ऑयल से, जब वेजिटेबल ऑयल से हम वेजिटेबल घी बनाते हैं, वेजिटेबल घी बनाते हैं, तो याद रखना हम इस प्रोसेस के अंदर या तो उत्प्रेरक काम में लेते हैं निकिल या प्लेटिनम या पैलेडियम, हम ये सभी उत्प्रेरक काम में लेते हैं। अगर हम किसी एक की बात करें पर्टिकुलरली, हम किसको प्रेफरेंस देंगे? हम देंगे निकिल को। क्लियर? इस बात को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। क्लियर? चलो, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हमारे पास में क्या होगा? निकिल होगा। आयरन उत्प्रेरक हैबर प्रक्रम में काम में लिया जाता है। हैबर प्रक्रम, हैबर प्रक्रम अमोनिया बनाने का प्रक्रम होता है, जिसमें एज ए आयरन जो होता है वो उत्प्रेरक के रूप में काम में लिया जाता है, जबकि मोलिब्डेनम होता है, मोलिब्डेनम ये एक उत्प्रेरक वर्धक के रूप में लिया, प्रयोग में लिया जाता है। क्लियर? और जो हमारे पास में H two S O four अम्ल बनाने का जो प्रोसेस होता है, कॉन्टैक्ट प्रोसेस, और नाइट्रिक अम्ल बनाने का जो ओस्टवाल्ड प्रक्रम होता है, उसमें प्लेटिनम एज ए कैटालिस्ट का प्रयोग किया जाता है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। जो नॉन मेटल होती हैं उन नॉन मेटल के ऑक्साइड हमारे पास में कैसे होते हैं? तो याद रखना, नॉन मेटल के ऑक्साइड हमारे पास में कैसे होते हैं? अम्लीय प्रकृति के होते हैं। याद रखना, एस ओ टू और N O two, S O two sulphur है, एस, एस ओ टू में एस क्या है? सल्फर, और एन ओ टू में एन क्या है? नाइट्रोजन है। क्लियर? और याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट बात आपको बताने जा रहा हूँ, एस ओ टू और एन ओ टू के कारण ही क्या होती है? एसिडिक रेन होती है, अम्लीय वर्षा होती है, अम्लीय वर्षा होती है, जिसकी जो पीएच होती है वो 5.6 से क्या होती है? कम होती है। याद रखना, एस ओ टू होता है, एस ओ टू होता है, ये तो जल से क्रिया करके, ये तो जल से क्रिया करके, एच टू ओ से क्रिया करके एस ओ टू क्या बनाता है? H two S O four sulphuric अम्ल बनाता है। जबकि हमारे पास में, जबकि हमारे पास में एन ओ टू होता है, ये एन ओ टू वाटर से क्रिया करके क्या बना लेता है? एच एन ओ थ्री अम्ल बना लेता है। और ये अम्ल जब वर्षा के जल के साथ आते हैं तो उसे कहते हैं अम्लीय वर्षा। अम्लीय वर्षा के कारण दोस्तों ताजमहल की चमक क्या पड़ रही है? फीकी पड़ रही है। इस बात को भी ध्यान से समझिएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। भोपाल गैस में, भोपाल में गैस त्रासदी किस गैस के कारण हुई थी? तो दोस्तों याद रखना, भोपाल गैस त्रासदी में बताइए किस गैस के कारण हुई थी, पहले आप बताइए इसका जल्दी से आंसर। बिल्कुल, भोपाल गैस त्रासदी मिक गैस के रिसाव के कारण हुई थी। कौन सी gas? Mic gas, M I C. Mic बोले तो मिथाइल, आई बोले तो आइसो, सी बोले तो साइनेट। मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण कौन सी हादसा हुआ था? भोपाल के अंदर गैस त्रासदी हुई थी जो लगभग दो से तीन दिसंबर को उन्नीस सौ चौरासी को ये हादसा हुआ था। और भोपाल के अंदर एक फैक्ट्री थी जिसका नाम था यूनियन कार्बाइड। नाम क्या था? Union carbide. ये फैक्ट्री कीटनाशक दवा बनाने की थी जिसमें जहरीली गैस का प्रयोग किया जा रहा था, मिथाइल आइसोसाइनाइड का, जिसका कहीं से रिसाव हो गया और कई हजारों लोगों व्यक्तियों की जान चली गई। क्लियर? चलो अब आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पर याद रखना, युद्ध में प्रयुक्त होने वाली फॉस्जीन गैस, युद्ध में प्रयुक्त होने वाली फॉस्जीन गैस का सूत्र क्या है? तो दोस्तों फॉस्जीन गैस का सूत्र होता है, चलो पहले आप बताइए कि क्या होता है। बिल्कुल, तो फॉस्जीन गैस का फॉर्मूला होता है C A O C L two. दोस्तों C A O C L two को क्या कहते हैं? फॉस्जीन गैस कहते हैं। ये जहरीली होती है, इसलिए जब भी इसको रख रखाव किया जाता है, जब भी इसका रख रखाव किया जाता है तो याद रखना इस फॉस्जीन गैस के अंदर क्या मिलाया जाता है? एथेनॉल मिलाया जाता है। क्या मिलाया जाता है? एथेनॉल। और ethanol as a negative catalyst का क्या करता है? कार्य करता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट बात करते हैं, सही मिलान कीजिए कि कौन सा सही मिलान है, आपको सही मिलान करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, सही मिलान करना है, चलो करिए। चलो अब एसिटिक अम्ल मालूम होगा किसमें पाया जाता है? सिरका में। तो ए में चार देखो, ए में चार, आपको यही आंसर मिल गया, आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। लैक्टिक अम्ल किसमें पाया जाता है? दही में, देख लो आपको यही आंसर मिल गया। ऑक्जेलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? टमाटर और पालक में, देखो ये आंसर मिल रहा है। और एस्कॉर्बिक अम्ल, मैंने कहा था नींबू में, संतरा में, आंवला में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, फिर भी अगर ऑप्शन में कहीं नहीं हो तो हम कह सकते हैं कि कौन सा अम्ल पाया जाता है मेरे भाई? एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है। और ये जो एस्कॉर्बिक एसिड होता है ये किसका रासायनिक नाम होता है? तो याद रखना विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है। क्लियर? चलो अब आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं पहले क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की बात करें तो स्याही का दाग मिटाने के लिए कौन सा अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा, स्याही का दाग हटाने के लिए कौन सा अम्ल का प्रयोग किया जाता है? चलो बताइए जल्दी, कौन सा अम्ल का प्रयोग किया जाता है? चलो अब ध्यान से सुनिएगा। फॉर्मिक एसिड होता है, इसका फॉर्मूला होता है H C double O H. ये चींटी के डंक में, नेटल के डंक में, मधुमक्खी के डंक में पाया जाता है। इसीलिए कहीं त्वचा के अंदर चुभ जाए वो डंक या स्पर्श हो जाए तो हमें दर्द एवं जलन का अनुभव होता है। ये सबसे पहले लाल चींटी से के भंजक आसवन से प्राप्त किया गया और लाल चींटी को ग्रीक भाषा में फॉर्मिका कहते हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा फॉर्मिक एसिड। चलो अब हम बात करते हैं किसके बारे में मेरे भाई, अब हम बात करते हैं एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल का फॉर्मूला होता है C S three C W H. यह किस में पाया जाता है दोस्तों? ये पाया जाता है सिरका में। और सिरका में जो एसिटिक अम्ल की प्रतिशत मात्रा होती है वो दो से पाँच प्रतिशत होती है। और सिरका का प्रयोग अचार व मुरब्बा को खराब होने से बचाने में किया जाता है। क्लियर। इसके बाद करें मेलिक अम्ल। मेलिक अम्ल किस में पाया जाता है? सेब में पाया जाता है। और याद रखना दोस्तों, सेब को काट करके जब खुला छोड़ देते हैं तो उसका रंग भूरा हो जाता है, लाल भूरा हो जाता है। यह भी एक रासायनिक केमिकल चेंजेज है। और स्याही के दाग धब्बे हटाने में प्रयोग करते हैं हम किसका? हम प्रयोग करते हैं ऑक्जेलिक एसिड का, जिसका सूत्र क्या होता है? C two C two H two O four होता है हमारे पास में, या मैं ऐसे भी कह सकता हूँ C double O H C double O H. तो एच टू कितनी हो गई? दो। कार्बन कितनी हो गई? दो। ऑक्सीजन कितनी हो गई? चार। ये इसका क्या हो गया? फॉर्मूला हो गया। क्लियर। अब ध्यान से समझिएगा, ऑक्जेलिक एसिड का प्रयोग किया जाता है एक तो फर्श पर जंग और स्याही के धब्बे हटाने में, और एक इसका प्रयोग किया जाता है फोटोग्राफी में। तो राइट आंसर क्या होगा? थर्टी फाइव का ए होगा। तो अभी हम थर्टी फाइव तक क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, उसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर थर्टी फाइव से थर्टी सिक्स से लेकर हम फिफ्टी क्वेश्चन तक की चर्चा करेंगे अच्छे से, ज़बरदस्त तरीके से। तब तक इस क्लास को ध्यान से पढ़िए, समझिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करोगे, शेयर करोगे, मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं बराबर आपके लिए और क्लासें भी लेकर के आऊँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।